दोस्तों, आज के पहले टाइपिंग क्लास में सबसे पहले मैं आपको keyboard के बारे में कुछ बेसिक बातें बताना चाहता हूं, ताकि जब मैं आगे कोई भी keyboard टर्म का यूज करूं तो वह आपको समझ में आ जाए। तो यह जो keyboard हम यूज कर रहे हैं इसका नाम qwerty keyboard है या इसका लेआउट qwerty है। इसके अलावा और भी कई तरह के keyboard layout होते हैं, लेकिन आज पूरी दुनिया के लगभग सभी लोग इस qwerty keyboard का ही उपयोग करते हैं। तो यहाँ एक सवाल यह उठता है कि इसे qwerty keyboard क्यों कहते हैं, और इस keyboard में लेटर्स का अरेंजमेंट देखकर बहुत बार लोग यह सवाल पूछते हैं कि इसमें लेटर्स का arrangement simple A B C D के फॉर्म में, मतलब अल्फाबेटिकली क्यों नहीं है, अलग अलग इन लेटर्स को क्यों अरेंज किया गया है। यहाँ आप देख सकते हैं कि qwerty लेटर्स या कीज का अरेंजमेंट किस तरह किया गया है। Q W E R T Y को एक साथ रखा गया है, इसीलिए हम इस तरह के keyboard arrangement को qwerty keyboard कहते हैं। और क्यों हमारे keyboard पर सभी लेटर्स को अल्फाबेटिकली मतलब ए बी सी डी के ऑर्डर में नहीं अरेंज किया गया है, इसके पीछे का कारण हमारा टाइपिंग इतिहास है। कंप्यूटर का आविष्कार होने से बहुत पहले से हम लोग टाइपराइटर का उपयोग टाइपिंग के लिए करते आ रहे हैं, और शुरुआत में जो टाइपराइटर बने उसमें सभी लेटर्स अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ही हुआ करता था। अगर आपने कभी टाइपराइटर पर कुछ टाइप होते देखा होगा तो आपको पता होगा कि टाइपराइटर मैकेनिकल पार्ट्स को मिलाकर बना होता है, मतलब इसमें हर लेटर के लिए एक पॉइंटर बना होता है जो पेपर पर जाकर टाइप करता है। तो शुरुआत में जब अल्फाबेटिक ऑर्डर का टाइपराइटर बना तो उसमें दो ही रो हुआ करते थे, और जब अक्सर साथ में यूज होने वाले लेटर्स जैसे कि I N, P H, T H आदि को तेजी से टाइप किया जाता था तो इसके मैकेनिकल पार्ट्स आपस में उलझ जाया करते थे। बहुत तरह के एक्सपेरिमेंट करने के बाद भी जब इस समस्या का समाधान नहीं मिल पाया तब qwerty keyboard का कॉन्सेप्ट आया, जिसमें सभी साथ में यूज होने वाले लेटर्स को अलग अलग रखा गया और उनका अरेंजमेंट तीन रो में किया गया, और यहीं से qwerty keyboard लोगों के बीच प्रचलित होता चला गया। और चूंकि कंप्यूटर आने से पहले लगभग सौ साल तक हम लोग टाइपराइटर का उपयोग करते आए, इसलिए सब लोग qwerty keyboard से इतने यूज टू हो गए कि लैपटॉप और कंप्यूटर पर भी वही keyboard हम लोग यूज करते चले आ रहे हैं। कई बार इस लेआउट को चेंज करने की कोशिश की गई, लेकिन पूरी दुनिया में चेंज को एक साथ लागू कर पाना अब मुमकिन नहीं है, इसीलिए यही keyboard arrangement यूज हो रहा है और पूरी दुनिया में होता भी रहेगा। तो keyboard arrangement कोई भी हो, हम प्रैक्टिस के साथ लेआउट को याद कर पाएंगे और उस keyboard पर स्पीड में टाइप कर पाएंगे, अपना काम जल्दी कर पाएंगे। यह तो बात हो गई keyboard के इतिहास की। अब बात करते हैं इसके अरेंजमेंट की। तो जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं, keyboard के सारे की अलग अलग रो में बने हैं। इस वाले रो को हम होम रो कहते हैं, मतलब पूरा यहाँ से वहाँ तक को हम होम रो कहेंगे।
होम का मतलब हिंदी में होता है घर, आमतौर पर वह जगह जहां हम अपना सबसे ज़्यादा समय बिताते हैं। और keyboard पर भी यह बात सही है, क्योंकि होम रो के इन होम बटन पर ही हम सबसे ज़्यादा अपना समय बिताते हैं और हमारी उंगलियां यहीं पर रेस्ट करती हैं। ये इस ऊपर के रो को हम अपर रो कहते हैं और इसके ऊपर के इस नंबर वाले रो को हम नंबर रो कहते हैं। नीचे वाले इस रो को हम डाउन रो या लोअर रो कहते हैं। इस साइड वाले नंबर पोर्शन को हम नंबर पैड कहते हैं। तो एक बार फिर से समझ लीजिए, यह हो गया नंबर रो, यह हो गया अपर रो, यह हो गया होम रो और यह हो गया बॉटम रो या लोअर रो। और यह जो तीनों रो के की हैं इसे ही हम अल्फाबेटिकल की कहते हैं, इसी को हम लेटर्स की भी कहते हैं। इसके बाद इन की को देखते हैं, इसे हम कर्सर कंट्रोल की कहते हैं। इसकी मदद से हम बिना माउस को टच किए कर्सर को ऊपर नीचे या दाएं बाएं ले जा सकते हैं। इसके बाद आता है नंबर कीज। आप यहाँ देख सकते हैं लेटर के ऊपर पूरा नंबर की दिया गया है, साथ में यहाँ साइड में भी सेपरेट नंबर पैड दिया गया है। नंबर को हमें यहाँ ऊपर से कैसे टाइप करना है या साइड पैड में कैसे टाइप करना है, इसके बारे में हम आगे के क्लास में सीखेंगे। इसके बाद आता है special key, delete, backspace, enter, space bar, shift, tab, caps lock, control, alt आदि को हम स्पेशल की कहते हैं। इसके बाद आता है punctuation key, comma, full stop, slash, semicolon, single inverted comma, इन सारे की को हम पंक्चुएशन की कहते हैं। इसके बाद अंत में आता है सिंबल की। यहाँ ऊपर नंबर के साथ सिंबल की को भी बना आप देख सकते हैं, जिसे हम शिफ्ट और वह बटन दबाकर टाइप करते हैं। तो हम आगे के क्लास में एक एक कर अल्फाबेटिकल की के बाद सब तरह के की को टाइप करना सीखेंगे, लेकिन उनमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है होम रो। तो हमेशा ध्यान रखें यह आपका होम रो है। यहाँ अब आप सवाल पूछ सकते हैं कि इस रो को हम होम रो क्यों कहते हैं। तो इस रो को हम होम रो इसलिए कहते हैं क्योंकि हमारी उंगलियां keyboard पर कोई भी बटन प्रेस करने से पहले और प्रेस करने के बाद वापस आकर इन्हीं आठ पर रेस्ट करती है। आप यहाँ होम रो में जी और एफ बटन पर दो उभार मतलब बम्प्स बना देख सकते हैं। यह इसलिए बना है ताकि हम बिना keyboard को देखे ही हमारी उंगलियों को एग्जैक्ट होम रो पर पोजीशन कर सकें। तो मान लिया कि हमें कुछ टाइप करना है ऊपर के रो में या नीचे के रो में, तो हमारी उंगलियां होम रो से उठकर उस बटन तक जाएंगी और लेटर को प्रेस करने के बाद वापस फिर इसी रो पर आकर रेस्ट करेंगी। इससे हमारी उंगलियां चारों तरफ के किसी भी लेटर को प्रेस करने के लिए हमेशा तैयार रहती हैं और इससे केवल हमारी उंगलियों का ही मूवमेंट होता है, हाथ का नहीं। हम टाइपिंग करने के लिए अपने इन आठों उंगलियों का प्रयोग करेंगे और स्पेस बटन दबाने के लिए हमेशा अपने दोनों अंगूठों में से जिससे आप कंफर्टेबल हों उसका प्रयोग करेंगे। वैसे अधिकतर लोग अपने दाएं हाथ के अंगूठे से स्पेस बटन को प्रेस करते हैं, बट ऐसा कंपलसरी नहीं है। जिससे आपको सुविधा लगती हो आप उससे स्पेस बटन को प्रेस कर सकते हैं। तो आइए अब शुरू करते हैं अपना पहला एक्चुअल टाइपिंग क्लास।